आज हम बनाएंगे कस्टर्ड क्रीम डोनट्स इसके लिए हमें चाहिए टू कप्स मैदा ट्रीम इसट, 1 फ़ टीपून इसट, 1 वर्थ टीपून शॉल्ट, 3 टेबल स्पून शुगर, 1 अंडा, 1 टीपून वनिला इसंस, 2 टेबल स्पून बटर, वन फोर्थ कप हलका सा गरम पानी दालेंगे हाफ कप मैदा थोड़ा थोड़ा सा मैदा दालेंगे और सॉफ्ट डोर रेडी कर लेंगे इस तरह का सॉफ्ट डोर रेडी कर लेंगे अब डो पे वन टी स्पून ओईल लगाएंगे कवा कर देंगे एक घंटे के लिए किसी वांप प्लेस पे रख देंगे डो को राइस होने के लिए अब हम रेडी करेंगे कास्ट रख क्रीम जिसके लिए हमें चाहिए 250 ml मिल्क 1 फॉर्थ कप शुगर 3 एग योग 2 टेबल स्पून कॉन फ्लार 1 टेबल स्पून अंसल्टेट बटर हाफ टीजपून वाले नैसेंस दालेंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे लो फ्लेम पे मिक्सर थोड़ा थीक हुए तक पका लेंगे और इस तरह से कंटीनियू मिक्स करते रहेंगे कस्टड क्रीम अच्छे से थीक हो गया माचला टेज़ जी बहुत अच्छा है अब हम फ्लेम आफ कर देंगे अब यह कस्टड क्रीम बहुत गरम है तो इसे हम थंडा कर लेंगे एक घंटा हो गया दो साइज में डबल हो गया हलका सा पंच करेंगे और सारी एद निकाल लेंगे मैदा डेस्ट करेंगे और बेल लेंगे राउंड कटर की हल्प से डोनट को हम शेप दे लेंगे इसी तरह से हम सारे डोनट को शेप दे लेंगे यह एक्स्ट्रा मैधा रह गया इसका हम दुबारा से पेड़ा बना लेंगे बेल लेंगे और डोनट को शेप दे लेंगे अब इक बेकिंग ट्रे पे इस तरह से बटा पेपर को कट करके रख लेंगे मैदा डस्ट करेंगे और इस पे डोनट्स रख लेंगे बटा पेपर को इस तरह से कट करके इस पे डोनट्स रखने से निकालते वे आसानी हो जाती और निकालते वे शेप आउट भी नहीं होता अब डोनट्स को कवा कर देंगे और आदे खनते के लिए किसी वाम प्लेस पे रख देंगे कस्टड क्रीम अच्छे से थंड़ा हो गया इसे पाइपिंग बैक पे ट्रांसफर कर देंगे आदा घंटा हो गया डोनट्स साइज में डबल हो गया इसे हम फ्राइप कर लेंगे और हलका सा गराम होने के बाद इसमें हम डोनट्स फ्राइप कर लेंगे ज्यादा गराम और में डोनट्स फ्राइप मत करिए वनना अंदर से डोनट्स कच्छे रह जाते हैं डोनट्स साइट से भी डोनट्स अच्छे से फ्राइप होगे इसे निकाल लेंगे इसी तरह से दिशे डोनट्स भी फ्राई कर लेंगे गरम डोनट को हम पॉड़ा शुगर से कोट कर लेंगे स्ट्रॉक की हल्प से डोनट पे हम होल बान आ लेंगे और कस्टड क्रीम फिल कर लेंगे इसी तरह से सारे डोनट में हम कस्टड क्रीम फिल कर लेंगे माशाला कस्टड क्रीम डोनट्स रेडी है आप इससे जरूर ट्राई करिए अस्वाले कुम वीडियो का पचा नहीं तो प्लीज लाइक शेयर और सबस्क्राइब जरूर करिए इंशाला जल्द मिलेंगे एक और नहीं वीडियो के साथ तब तक अपनों और अपने फैमली का खयाल रखें अल्लाह आपीस